गोशा महल के एक प्लाइवूट शॉप में आज उड़ने वाले साप के मिलने से हलचल मच गई तिलंगाना और आंधरदेश में पहली बार इस प्रकार का उड़ने वाला साप देखा गया है साप को आज देला लेमिनेट प्लाइवूट शॉप में सटर के पीछे से बरामत किया गया है सॉप के मालिक कोशिल पटेल ने साप को देखकर तुरंट फेदर्स आफ स्नेक सोसाइटी को फोन किया जानकारी मिलते ही सोसाइटी के सचीव अरुन कुमार ने तुरंट गोशा महल पहुचकर साप को पकड़ लिया अरुन कुमार ने बताया कि 3-4 फीट लंबा ये शाप हवा में 20-30 फीट तक उड़ता है इसी प्रकार ये हवा में उड़कर एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक भी चला जाता है साप को सैनिक पूरिस्थि साप संरक्षन केंदर पहुचा दिया गया है